Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज की वीडियो में मैं आपको सिखाने वाली हूँ इन दोनों स्केलों का यूज़ करके किस तरीके से हम 36 चेस्ट के अकॉर्डिंग ब्लाउज़ की कटिंग करेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना है, स्किप नहीं करना है। अगर आप स्किप करना चाहते हैं तो आप अभी कर लीजिए, क्योंकि आधी अधूरी वीडियो से आपको कोई भी बेनिफिट नहीं होने वाला है। तो ये दोनों स्केलों का हम यूज़ कैसे करेंगे, आज की इस वीडियो में हम सारी चीज़ें सीखेंगे। तो मैं आपको सिर्फ इस वीडियो में ब्लाउज़ की कटिंग करना सिखाऊंगी और अगर आप 36 चेस्ट के अकॉर्डिंग ब्लाउज़ की कटिंग करेंगे बिल्कुल इसी तरीके से तो आपको कहीं भी, भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो ये मैंने लाइनिंग ले लिया है और सबसे पहले मैं बैक पार्ट की कटिंग करूँगी। बैक पार्ट की कटिंग करने के लिए मैंने इंची टेप को फोल्ड वाली साइड रख लिया है और मैंने आर्मोल ले लिया है सात इंच। उसके बाद मैं डॉट पॉइंट लूँगी। डॉट पॉइंट मैंने लिया है साढ़े दस इंच और उसके बाद मैंने लेंथ का निशान लगाया है पंद्रह इंच पर। उसके बाद आप दो इंच का मार्जिन ले लीजिए और जितने भी पॉइंट बनाए थे ट्रायंगल वाला शेपर का इस्तेमाल देखिए आप कैसे करते हैं हम, क्योंकि उसमें दोनों जो लाइनें हैं वो वर्क करती हैं, इसकी वजह से हम ट्रायंगल वाले शेपर का इस्तेमाल करते हैं। स्ट्रेट वाले स्केल से लाइनें सीधी नहीं आती हैं। तो शोल्डर मैंने लिया है साढ़े छः इंच और नीचे वाली लाइन से मैं हाफ इंच एक्स्ट्रा लूँगी, तो मैंने यहाँ पर सात इंच लिया है। आप भी बिल्कुल ऐसे ही लेना अगर आप थर्टी सिक्स चेस्ट के अकॉर्डिंग आपकी ब्लाउज़ अपनी blouse cutting कर रहे हैं तो। उसके बाद मैं यहाँ पर चेस्ट का निशान लगाऊंगी, तो चेस्ट मेरी थर्टी सिक्स है, उसको हम चार से भाग देंगे तो मेरा नौ इंच आएगा और हाफ इंच मैं ले रही हूँ उसमें लूजिंग, तो ये मैंने साढ़े नौ इंच पर निशान लगा लिया है। उसके बाद मैं नीचे वाली लाइन वेस्ट पॉइंट पर निशान लगाएंगे, तो वहाँ पर मैंने चेस्ट से हाफ इंच कम करके लिया है, तो यहाँ पर मैंने नौ इंच पर निशान लगाया है। दोनों निशानों को बिल्कुल स्ट्रेट लाइन से मिला देंगे और मार्जिन भी उसके साथ ही ले लेंगे। दो इंच का मैंने मार्जिन ले लिया है। अब मैं प्लेटों का निशान लगाऊंगी। बैक में प्लेट की जो फोल्ड वाली साइड से मैंने लिया है चौड़ाई चार इंच और वो मैंने डॉट पॉइंट से मिला दिया है। डॉट पॉइंट की लेंथ थी मेरी साढ़े दस इंच। अब मैं हाफ इंच शोल्डर डाउन करूंगी, तो ये मैंने हाफ इंच का निशान लगाकर शोल्डर को डाउन कर लिया है। अब आर्मोल शेपर का इस्तेमाल करते हुए हम आर्मोल की शेप देंगे। बिल्कुल इसी तरीके से आपको आर्मोल की शेप देनी है। और ये जो मेरा बैक पार्ट है उसकी मार्किंग हो चुकी है। अब मार्क के ऊपर से ही मैं बैक पार्ट को कट कर लूँगी। तो ये मेरा जो बैक पार्ट है उसकी कटिंग हो चुकी है। अब इसी को यूज़ करके मैं फ्रंट पार्ट की कटिंग करूँगी। तो आप देखिए किस तरीके से आपको फ्रंट पार्ट की कटिंग करनी है। तो ये मेरा जो फ्रंट पार्ट है ब्लाउज़ का वो मैं ओपन वाली साइड से कट कर रही हूँ। तो ये मैंने इधर वाली साइड ओपन साइड रखी है और जो मेरा ओपन वाली साइड का किनारे वाला पार्ट है उसको मैं निशान लगाकर कट करके अलग कर लूँगी। और मैंने नीचे वाली जो हमारी साइड है वहाँ पर मैं पौना इंच एक्स्ट्रा लूँगी और साइड वाली जो मेरी जगह है, साइड वाला जो मेरा पार्ट है फ्रंट पार्ट का, वहाँ से भी मैंने पौना इंच एक्स्ट्रा लेकर मार्क लगा लिया है।
ये मैंने क्यों लगाया है, ये मैं आपको अभी बता देती हूँ, क्योंकि हम फ्रंट पार्ट में प्लेटें डालते हैं। तो प्लेटें डालते हैं तो हमारा फ्रंट पार्ट छोटा हो जाता है फ्रेंड्स, जैसा आप जानते हैं। जब भी आप फ्रंट पार्ट को प्लेट डाले, डालोगे फ्रंट पार्ट में तो आप देखोगे कि आपका जो फ्रंट पार्ट है वो छोटा हो जाता है। तो अगर आप एक्स्ट्रा ले लेते हो पहले ही तो आपका जो फ्रंट और बैक पार्ट है वो प्लेटें डालने के बाद भी इक्वल ही रहेगा। अब जो मैंने किनारी वाली साइड पे मार्क लगाया था उससे मैं किनारी को कट करके अलग कर लेती हूँ। अब जो मेन चीज़ है जो हमारी आगे की प्लेटों की मार्किंग है वो आपको समझना है। उसके बाद मैं यहाँ पर फ्रंट पार्ट में मार्किंग लगाऊँगी तो मैंने सात इंच पर मार्क लगाया है आर्मोल का और मैंने साढ़े दस इंच डॉट पॉइंट लिया था, उसका मार्क लगाया है। तो दोनों मार्क के ऊपर इस तरीके से स्ट्रेट लाइन बना देंगे सबसे पहले और नीचे से मैंने दो इंच का मार्जिन लिया है फोल्ड करने के लिए तो ये ले लेंगे दोनों की निशान की मार्किंग लगा के। उसके बाद हम जो हमारा साइड में हमने एक्स्ट्रा लिया था मतलब जो हम फ्रंट में पट्टी लगाएँगे हुक और आई वाली, उसके लिए भी हम थोड़ा सा कपड़ा एक्स्ट्रा लेते हैं और उसको एक्स्ट्रा लेकर हम जो सामने की प्लेटें हैं उसकी चौड़ाई का निशान लगाएँगे। तो ये मैंने दोनों साइडों में पौने चार इंच लिया है। तो दोनों पौने चार इंच मिलाकर मैंने स्ट्रेट लाइन बना दी है। अब जो नीचे वाली मेरी प्लेट की मार्किंग है उसमें मैंने दोनों साइडों में एक एक इंच लिया है। मार्क के एक इंच उस साइड और एक इंच इस साइड। इस तरीके से आपको जो हमारी फ्रंट प्लेट है, ये प्लेट हमारी मेन होती है तो आपको बिल्कुल इसी तरीके से निशान लगाना है। उसके बाद जो हमारी प्लेटों की चौड़ाई है थर्टी सिक्स चेस्ट के अकॉर्डिंग मैं दो इंच चौड़ाई लेती हूँ। तो अगर आपका थर्टी सिक्स के अकॉर्डिंग आप कटिंग कर रहे हैं तो दो इंच चौड़ाई लेंगे और उसको इस तरीके से फ्रंट की जो एक प्लेट है उसको इस तरीके से मिलाएँगे और साइड से आप यहाँ पर एक इंच का निशान लगाएँगे और उसको दोनों प्लेटों को निशान लगा देंगे। अब जो हमारी आर्मोल वाली साइड प्लेट डलेगी, उसका निशान लगाएँगे, लेकिन उससे पहले जो हमने आर्मोल लिया था, उसका निशान लगाएँगे। तो जैसे हमने फ्रंट पार्ट, बैक पार्ट में हमने आर्मोल का निशान लगाया था, वैसे ही एक इंच अंदर की साइड हम आर्मोल का निशान लगाएँगे। तो इस वाली प्लेट की भी हम बीच में जो गैपिंग है, सेम रखेंगे दो इंच, और मैं दो इंच पर इस तरीके से मार्क लगा लेती हूँ। तो ये मेरा जो शोल्डर वाली साइड, जो आर्मोल की साइड हमारी एक और प्लेट आती है, वो प्लेट का मार्क लग गया है। अब प्लेट का मार्क लगाने के बाद हम आर्मोल की कटिंग करेंगे फ्रंट पार्ट की। इस तरीके से हमने प्रेस से इस प्लेट को जमा दिया है अच्छे से। उसके बाद हम आर्मोल शेपर से फ्रंट पार्ट में जो आर्मोल का निशान लगाते हैं उसकी मार्किंग करेंगे। तो ये इस लाइन का मैंने सेंटर पॉइंट लगा लिया है। अब सेंटर पॉइंट से बिल्कुल इसी तरीके से हमें आर्मोल का निशान लगाना है और उसको कटिंग कर देना है। आर्मोल की कटिंग करने के बाद हमारा जो फ्रंट पार्ट है वो पूरा कटिंग हो चुका है। अब उसके बाद जो हमारा मेन फैब्रिक है उसके ऊपर हम फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट को रख के कट कर लेंगे और अपना पूरा ब्लाउज़ स्टिच कर देंगे, जैसे हम नॉर्मल ब्लाउज़ को स्टिच करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको वीडियो कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और आप, अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पर भी मुझे फॉलो कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा ताकि मेरी आगे आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, नए डिज़ाइन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।